गाइस अगेन सभी का वेलकम है। ये आपके सामने है बिजनेस स्टैंडर्ड newspaper. इसमें सारी की सारी स्टैंडर्ड Business news पब्लिश होती है। आज के सेशन में इसका फ्रंट पेज हम कवर करने वाले हैं। इस एक्सरसाइज को मैं आपको हर सैटरडे करवाता हूँ। ये आप 15-20 मिनट घर पे भी कर सकते हैं अपने, और पूरे सेशन का यही मकसद है आपको कैसे घर पे करना है ये सिखाना। अगर आपने इसको दो महीने करने की कोशिश कर ली, दो महीने कर डाला, तो इंग्लिश में बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट देखेंगे और बहुत फास्ट देखेंगे, खास करके Business news को पढ़ने में। शुरू करें। सारी हेडलाइन कवर करूंगा, दो बड़े आर्टिकल पढ़ाऊंगा, एक आर्टिकल के कुछ सेंटेंसेस को sentence breaking technique से भी बताऊंगा। लंबा सेशन है, थोड़ा सा पेशेंस से देखना, आराम से सिट बैक करो, रिलैक्स होकर के देखो, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट हेडलाइन से। आ, हाँ, कह रहे यही ले लेते हैं ना, proposal to cap airport bids may be dropped. ऐसा तो नहीं है किसी को दिखाई नहीं दे रहा है अच्छे से, कुछ लोगों के फोन्स छोटे होते हैं तो मैं इसको क्या करता हूँ, जूम कर देता हूँ, जस्ट ए मिनट, ठीक है ना अभी। हम्म, कह रहे जो प्रपोजल आया है, जो ऑफर आया है, अच्छा कौन सा ऑफर है, कैप करने वाला। कैप क्या होता है भाई, कैप तो होती है टोपी, जानते हो ना, कैप पहनते हो आप, हैट पहनते हो, लेकिन ये कैप यहाँ पे नाउन नहीं है, एक वर्ब है। कैसे पता लगा, टू के बाद में आया हुआ है। टू के बाद में 99% केसेस में हमेशा वर्ब आती है, 1% केसेस के अंदर नाउन आता है या जीरंड आता है। ये अलग कहानी है, फिर कभी बता दूंगा, बहुत बार बताया भी है मैंने आपको, है ना। टू प्लस में कैप, यहाँ पे कैप एक वर्ब है। अब इसका मतलब क्या है, किसी चीज के ऊपर टोपी चढ़ाना, मतलब उसकी मैक्सिमम लिमिट को डिसाइड करना, समझ गए ना। व्हेन यू कैप समथिंग, आप उस चीज की मैक्सिमम लिमिट को डिसाइड करते हो। अब देखो, कह रहा जो प्रपोजल आया है ना, कैप करने वाला, मैक्सिमम लिमिट को डिसाइड करने वाला, और किसकी भाई, एयरपोर्ट बिड्स की, एयरपोर्ट की बोलियों की। कह रहा मे बी ड्रॉप्ड, हो सकता है वो ड्रॉप हो जाए, हो सकता है इस प्रपोजल को हम जो है खारिज कर दें, समझ गए ना। अभी हो क्या रहा है, एयरपोर्ट्स की बोलियां लगेंगी, सारे प्राइवेट घराने जो हैं वो आएंगे, एयरपोर्ट खरीदेंगे, वही सरकार को पैसा देंगे और एयरपोर्ट को चलाया करेंगे। अभी इन्होंने एक प्रपोजल रखा कि एयरपोर्ट की कैप रख देंगे कि दो से ज्यादा एयरपोर्ट कोई अंबानी या अडानी अकेला ना ले पाए, पर इन्होंने क्या बोला गवर्नमेंट ने कि ऐसा प्रपोजल हम नहीं रखेंगे, चाहे अंबानी सारे एयरपोर्ट खरीद ले इंडिया के, एक ही आदमी खरीद सकता है चाहे तो, है ना। चलो अगली हेडलाइन की तरफ बढ़ते हैं। हम्म, ये आईआईपी क्या होता है, बहुत लोग परेशान होते हैं, पहले आप इसको समझ लो, पढ़ लो, फिर मैं आईआईपी बता देता हूं आपको। कह रहा है IIP grows 3.6% in October, fastest in 8 months. कह रहा है ये आईआईपी नाम की जो बला है ना, ये ग्रो कर गई साढ़े तीन टका, 3.6%, और कब, अक्टूबर में। और ये फास्टेस्ट था 8 महीने में, द फास्टेस्ट बोल सकते हैं आप इसको, द निकाल देते हैं newspaper वाले, तो ये सबसे तेज था पिछले 8 महीने का। अब देखो आईआईपी क्या होता है, आईआईपी एक कर्व होता है, एक ग्राफ होता है, इसको बोलते हैं इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। तो समझ गए ना कितनी इंडस्ट्री हमारे यहाँ पे प्रोड्यूस कर रही है देश में, उसका ग्राफ कहलाता है आईआईपी। मान लो इस महीने 100 प्रोड्यूस किए, अगले महीने 150 किए, तो ऐसे ग्राफ ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाएगा। तो अक्टूबर में जो ऊपर गया है ना वो सबसे बड़ा ऊपर गया है, आज तक 8 महीने में नहीं गया था। ये ग्राफ शायद उन्होंने बनाया भी हुआ नीचे, जस्ट मिनट देख लो, देखो ये रहा, ये होता है आईआईपी, हमारे देश में प्रोडक्शन का ग्राफ कहलाता है आईआईपी। चलो आ जाओ आगे, अगली हेडलाइन देख लो। ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स होते हैं ना, जैसे आईआईपी, आप इनको एक बार समझ लो, हमेशा आपके साथ रहेंगे, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। Farmers move SC amid deadlock over farm laws. कह रहे हैं हमारे जो किसान है वो मूव करते हैं एससी में। मूव एससी का मतलब क्या है? सुप्रीम कोर्ट चले जाना किसी केस को लगाने के लिए। तो किसान सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं और किस बीच? अमिड, इसी बीच उस डेडलॉक के जो हो रहा है ओवर फार्म लॉज के। फार्म लॉज कौन से हैं? तीन कृषि कानून है। किसान बोलते हैं इनको वापस लो नहीं तो हम भारत बंद करते रहेंगे। सरकार बोल रही है हम वापस नहीं लेंगे किसी भी कीमत पे। तो एक डेडलॉक सा आ गया है, इसी के ऊपर किसान अब सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं कि इस डेडलॉक को कैसे तुड़वाएं। अब इस, इस पूरे आर्टिकल को हम करने वाले हैं बाद में, तसल्ली से करेंगे। एक हेडलाइन और देख लेते हैं, फिर अपने इस मेन आर्टिकल पे आएंगे। हेडलाइन है अपने पास, यहाँ पे एक बियर वाली हेडलाइन थी, रुको एक सेकेंड। एक तो ये वाली बड़ी वाली है, ये ले लो, ये भी अच्छी है। Government identifies eight sectors for easing compliance burden. कह रहे सरकार आइडेंटिफाई करती है, सरकार पहचान करती है, सरकार ने डिसाइड किया है कि ये एट सेक्टर्स हैं और किस काम के लिए, ईज करने के लिए, आसान बनाने के लिए कंप्लायंस की बर्डन को। अब ये क्या बोला है भाई, कंप्लायंस बर्डन, समझो इसको। कंप्लायंस होता है फॉलो करना रूल्स को, बर्डन होता है आपकी मुसीबत या आपका दायित्व, आपकी फर्ज है ना, बर्डन होता है कोई बोझ। अगर आपके पास कंप्लायंस बर्डन है ना, तो मतलब किसी रूल को फॉलो करने की आपके पास मजबूरी है। मान लो आप इनकम टैक्स पेयर हो, तो आपको इस बार थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले अपनी इनकम टैक्स रिटर्न भरनी है, इस साल की लास्ट डेट यही है। अब ये आपकी कंप्लायंस बर्डन है, अगर आपने नहीं कंप्लाई किया तो ये बर्डन आपको नुकसान दे जाएगी, समझ गए ना। तो सरकार क्या कर रही है, बिजनेसेस के लिए ऐसी कंप्लायंस बर्डन जो है कम करने की कोशिश कर रही है। एट सेक्टर्स को उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया है। समझ गए होंगे हेडलाइन को, है ना। चलो अब आ जाओ, एक आधी हेडलाइन और देखेंगे, फिर बढ़ेंगे मेन आर्टिकल की तरफ। कार्ल्सबर्ग, अब जो बियर वियर पीते हैं उनके लिए उनको समझ में आएगी ये वाली, है ना। Carlsberg, UB and SABMiller fixed beer prices for 11 years, CCI. कह रहा है एक तो कार्ल्सबर्ग है, एक यूबी है, ये यूबी कौन सी, माल्या वाली है ना, यूनाइटेड बेवरेज, और तीसरी है सैब मिलर, इसका नाम तो मैंने सुना नहीं। कह रहे ये तीनों कंपनियां जो है ना, बियर कंपनियां जो हैं, इन्होंने फिक्स कर दिया बियर के दामों को 11 सालों के लिए। तो तीनों ने मिल करके बियर के दाम फिक्स किए हुए हैं कि हमारी ऐसा फिक्स किया हुआ है कि तीनों को ही फायदा हो और सिर्फ कस्टमर को नुकसान हो, है ना। कहने वाला है ये सीसीआई नाम की एजेंसी। देखो ये सीसीआई नाम की जो एजेंसी है ना, इसका काम क्या होता है इंडिया में, देखना कि कंपनियाँ जो है वो आपस में मिल करके कार्टेल ना बना लें। मान लो बाजार अभी जियो वाला है, वो चार सौ रुपये का प्लान आपको देता है, है ना, कल को वो आठ सौ रुपये का करे और साथ में एयरटेल से बात करके एयरटेल को भी आठ सौ करवा दे और वोडाफोन वाला भी आठ सौ कर दे, तीनों बात करके रखें भाई आठ सौ से ऊपर नहीं बेचना, तो अब अपने पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, आठ सौ का ही लेना पड़ेगा। इसको बोलते हैं कार्टेल या ग्रुप। तो ये कार्टेल ना बने इसके लिए अपने पास एक सरकारी एजेंसी है सीसीआई, इसको बोलते हैं competition commission, commission of India. GS का कॉन्सेप्ट है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या काम करता है, कंपनियाँ आपस में कार्टेल ना बनाएँ, मिल बांट करके कस्टमर को जो है परेशान ना करें, यही काम करता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो इसने बताया कि ये तीनों बियर कंपनियाँ मिली हुई हैं पिछले ग्यारह साल से। आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले अगर आप इंग्लिश से परेशान हो, बहुत स्ट्रगल कर रहे हो और एक बार पूरे मन से इंग्लिश को सीख करके एग्जाम को अप्रोच करना चाहते हो, इंग्लिश की वजह से ही आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, सीधा सा एक काम करना है, चैनल के होम पेज पे जाएँ और इस प्लेलिस्ट को फॉलो, फॉलो करना शुरू करें। Complete English grammar for all competitive exams by Y D. इस प्लेलिस्ट में आपके सभी सवालों के जवाब है विद इन थर्टी Videos. Ninety percent grammar हो चुकी है इसमें, थर्टी Videos मतलब पंद्रह घंटे की ग्रामर है ये। इसमें पेड कोर्स वाली ग्रामर ही आपको मिल रही है पर फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसका मोल समझें, सिर्फ मैंने अपनी चॉइस से इसको फ्री रखा है, लेकिन इसमें कोर्स में सारा मटेरियल वही है जो आप बाजार से पैसे देके खरीदते हो। पूरा करेंगे इसको दो से तीन वीक में, आपकी स्ट्रगल तीन वीक के अंदर खत्म कर सकते हो इन Videos को देख के। इन्हीं के नीचे बैंक और एसएससी के पेपर को कैसे अप्रोच करना है, यहाँ तक कि यूपीएससी सी सेट के, है ना, कैसे आरसी को, क्लोज टेस्ट को, पीक्यूआरएस को अप्रोच करना है, ये इन दो प्लेलिस्ट में रखा हुआ है। ये पेड प्लेलिस्ट है, बहुत ही कम कंट्रीब्यूशन रखता हूं मैं, thirty to fifty to sixty rupees. आप अपना छोटा सा कंट्रीब्यूशन दे करके इस बैंक्स की या एसएससी की या दोनों, दोनों ही प्लेलिस्ट को आप चला सकते हैं। अगर आप मेंबर बनना चाहें, अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहें तो आप ज्वाइन बटन पे प्रेस करें, आपको एक वीडियो भी मिलेगी, इसको चला करके देखेंगे, आपको समझाया जाएगा कैसे मेंबर बनना है। अब अपने बढ़ेंगे अपने मेन आर्टिकल की तरफ। हमने मोटी-मोटी सभी हेडलाइंस कवर कर ली हैं, है ना, सारी हेडलाइंस हमने कवर कर ली हैं। ये वाला आर्टिकल ले लेते हैं पहले, ये वाला, उसके बाद मैं ऊपर वाला आर्टिकल लूँगा, ये छोटा सा है पर sentence breaking technique से इसको पढ़ाऊँगा आपको, है ना। चलो हम्म, इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर दूँ ताकि आपको पता लगे क्या लिखा हुआ है। चलो, कह रहे प्रोटेस्ट, ऊपर वाला तो आपने देख लिया, फार्मर्स जो है सुप्रीम कोर्ट जाने वाले हैं। कह रहे protest set to be intensified, semicolon, government launches nation wide outreach campaign. कह रहे जो प्रोटेस्ट है जो ये प्रदर्शन एजिटेशन है ये सेट है, तैयार है, और क्या होने के लिए? इंटेंसिफाई होने के लिए। इसको बोलते हैं पैसिव इन्फिनेटिव। टू प्लस में बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। इसमें प्रोटेस्ट के ऊपर कुछ काम होगा, प्रोटेस्ट कोई काम नहीं करेगा। तो प्रोटेस्ट तैयार है, प्रोटेस्ट तैयार है होने के लिए इंटेंसिफाइड, है ना, करने के लिए नहीं, होने के लिए इंटेंसिफाइड, पैसिव जिरेंट, पैसिव इन्फिनेटिव। और जो सरकार है वो लॉन्च करती है पूरे देश में, नेशन वाइड, पूरे देश में एक ऐसे कैंपेन को, एक ऐसे अभियान को, कैंपेन मतलब अभियान, जो है आउटरीच का। आउटरीच क्या होता है? देखो, आउट मतलब बाहर, रीच मतलब पहुंचना। आप बाहर अपने घर से निकलोगे, लोगों के पास जाओगे, उनको मनाओगे, उनसे बात करोगे, इसको कहते हैं आउटरीच करना। समझ गए ना, बाहर निकल के लोगों तक पहुंचना। तो सरकार तैयार हो रही है इस कैंपेन के लिए और प्रोटेस्ट तैयार है और आगे इंटेंसिफाई और मजबूत होने के लिए। अब मेन आर्टिकल शुरू करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, है ना, मजा भी आएगा आपको पढ़ के। मुझे लगता है इसको थोड़ा सा और जूम इन कर देना चाहिए, अब बिल्कुल ठीक है ना। हम्म, कह रहे as the government directed Delhi police to file cases against protesting farmers for violating COVID-19 norms. The farmers too up the ante and filed a petition in the Supreme Court seeking its intervention in ending the deadlock over the new farm bills. लंबा सेंटेंस, बहुत ही सिंपल सेंटेंस। कह रहा है एज, जैसे ही, एज का काम क्या होता है? या तो ये बताता है क्योंकि, या बताता है जैसे ही। तो यहाँ पे जैसे ही वाला मीनिंग इसका आएगा। कह रहे हैं जैसे ही सरकार ने डायरेक्ट किया, जैसे ही सरकार ने डायरेक्शन दिया दिल्ली पुलिस को कि वो केस को फाइल करे किनके खिलाफ? प्रोटेस्ट करते हुए फार्मर्स के खिलाफ, धरने पे बैठे किसानों के खिलाफ। अच्छा, क्यों केस फाइल करे? वॉयलेट करने के लिए कोविड नाइनटीन की नॉर्म्स को उल्लंघन करने के लिए कोविड नाइनटीन के नियमों को। कह रहे जैसे ही ये काम हुआ ना, अब देखो आगे क्या हुआ, फार्मर्स ने भी ना, द फार्मर्स, इन्होंने भी टू, इन्होंने भी अप कर दिया एंटे को। ये अप द एंटे एक फ्रेज होता है, इसका मतलब होता है किसी चीज को और ऊंचा ले आना और इंटेंसिफाई कर देना। अगर आप जुआ खेल रहे हैं सौ रुपए का, जब आप अप द एंटे करेंगे ना तो अचानक से आप हजार रुपए का जुआ खेलने लगेंगे, समझ गए ना। रिस्क भी बढ़ा देना, रिवॉर्ड भी बढ़ा लेना, ऐसा काम करना उसको कहते हैं अप द एंटे। तो कह रहे किसानों ने भी एक दर्जा ऊपर ले आए अपने सारे आंदोलन को, अप द एंटे कर दिया और फाइल कर दिया एक पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट के अंदर, है ना, याचिका को। अच्छा, क्यों फाइल किया? सीक करते हुए, मांगते हुए इसकी इंटरवेंशन को। अब देखो इट्स लगा सुप्रीम कोर्ट के लिए, सुप्रीम कोर्ट की दखल अंदाजी को, और किसमें एंड करने में इस डेडलॉक को, इस गतिरोध को, और किसके ऊपर है? न्यू फार्म बिल्स के ऊपर है, लॉज के ऊपर है। समझ गए?
जैसे ही सरकार ने बोला कि इनकी कोविड की, कोविड के नाम पे इनकी एफआईआर काटो और इनको डालो जेल में, किसानों ने फटाफट जाकर के सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन लगा दी कि ये सरकार तो बहुत अड़ियल है, हमारे लॉज बना करके बैठी है और जो हमें पसंद नहीं है, है ना, डेड लॉक को आप तुड़वाओ। अब इसमें देखने वाले वर्ड्स देख लेना। Seeking, present participle, simultaneous action. अच्छे से आप जानते हो अगर रोज मेरे साथ Newspaper पढ़ते हो। खाना खाते हुए मैं टीवी देख रहा था, तो खाना खाते हुए मैं टीवी देख रहा था ना, तो टीवी देखना मेन काम, खाना खाना जो अपना प्रेजेंट पार्टिसिपल। तो यहाँ भी वही है, जब फार्मर्स ने अप द एंटे किया तब वो सीक कर रहे थे इसकी इंटरवेंशन को सुप्रीम कोर्ट की, है ना। तो ये काम साइमल्टेनियसली हो रहा था इनके अप द एंटे के काम के साथ। डेड लॉक के बहुत सारे सिनोनिम्स हैं। अच्छा एक काम करते हैं, इसके सिनोनिम्स आप में से हर एक को याद होने चाहिए क्योंकि ये वर्ड बहुत बार आ रहा है। पहले एलएसी के कारण आ रहा था, इंडिया चाइना वाला, अब फार्मर्स के कारण आ रहा है। सब लोग अभी दिमाग में सोचें डेड लॉक के पांच सिनोनिम्स, एटलीस्ट पांच आपको आने चाहिए, आते होंगे, है ना। डेड लॉक के पांच सिनोनिम्स को याद करें और डालना कमेंट सेक्शन में कितने आपको याद है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये वर्ड ऐसे वर्ड है ना, रोज आते हैं डेडलॉक जैसे। चलो नेक्स्ट सेंटेंस को देखो। Two officials of Delhi police on duty at the site of the agitations have tested positive for COVID-19 and have been put in isolation. कह रहे दो अधिकारी, दो ऑफिसर दिल्ली पुलिस के, और कब? ड्यूटी पे, ऑन ड्यूटी, है ना। और कहां पे? इस साइट पे, इस जगह पे। साइट का मतलब होता है जगह। जगह किस चीज की है? ऑफ लगा के बता रहा है, इस एजिटेशन की, इस आंदोलन की। कह रहे ये दो ऑफिशियल्स है ना, इन्होंने टेस्ट किया पॉजिटिव, ये निकल करके आए हैं पॉजिटिव, किसके लिए? कोविड नाइनटीन के लिए। और इन दोनों को ही, इन्हीं दोनों को ही हैव बीन पुट, देखो दो है ना इसलिए हैव लगाया, नहीं तो हैज लगाते। कह रहे यही दोनों को पुट भी किया गया है पैसिव वॉइस में, हैव बीन पुट, और कहां पे? आइसोलेशन में, एकदम अलग से। तो दो ने पॉजिटिव निकले दो, और इनको सबको दोनों को क्वारंटाइन भी कर दिया गया है दोनों अधिकारियों को। आइसोलेशन आप जानते हैं ना, जब आप आइसोलेशन में होते हैं ना तो सबसे अलग होते हैं, सारी दुनिया से अलग होते हैं, है ना। आइसोलेशन के बहुत अच्छे अच्छे सिनोनिम्स हैं अपने पास, सेक्लूजन, कन्फाइनमेंट एंड सॉलिट्यूड। तीनों का मतलब होता है कंप्लीटली सबसे डिटैचमेंट, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला सेंटेंस देखो, ये पूरा एक फ्रेम में आ जाए ना। हम्म, कह रहा है on Saturday farmer groups will take their protest up one notch by picketing all toll plazas on the outskirts of Delhi and blocking railway tracks. कह रहे सैटरडे को, शनिवार को, अच्छा क्या होगा, फार्मर ग्रुप्स जो है ना वो विल टेक, वो ले लेंगे। अच्छा कहां पे ले लेंगे और किसको ले लेंगे? अपने प्रोटेस्ट को ले लेंगे ऊपर। Will take their protest up, अपने प्रोटेस्ट को थोड़ा सा ऊपर ले आएंगे, ठीक है ना। अच्छा कितना ऊपर ले आएंगे? वन नॉच, एक दर्जा। नॉच का मतलब होता है लेवल।
देख रहे हो कैसे बना है? अपने जो हिंदी में बोलते हैं इंग्लिश में वैसा ही बोला जाता है, बस उनका लिखने का तरीका अलग होता है। वो कह रहे हैं कि सैटरडे को किसानों के जो ग्रुप हैं वो अपने प्रोटेस्ट को एक दर्जा ऊपर लेकर के आएँगे। और कैसे लाएँगे भाई? पिकेट करके, ब्लॉकेड करके, प्रदर्शन करके सभी टोल प्लाजा पे। अच्छा, और कहाँ पे? आउटस्कर्ट्स में, बाहर के एरिया में दिल्ली के, है ना, दिल्ली के बाहर के जितने भी टोल प्लाजा है उनको जाकर के ब्लॉकेड कर देंगे और ब्लॉक कर देंगे रेलवे ट्रैक्स को भी जो दिल्ली की तरफ आ रहे हैं। समझ गए? तो ये होने वाला है सैटरडे को। आज सैटरडे है, न्यूज़ मैंने अभी तक पढ़ी नहीं है, शायद हो भी गया होगा, है ना। अब इसमें देखने वाली चीजें बताता हूं मैं आपको। नॉच मतलब लेवल, दर्जा, स्केल बोल सकते हो इसको आप, है ना। पिकेट करना मतलब ब्लॉकेड करना, इसके सिनोनिम मैंने लिख दिए हैं, देख लेना। ब्लॉकेड, बॉयकॉट और प्रोटेस्ट अगेंस्ट। अगर आपके घर के बाहर आकर के चार पाँच पंद्रह बीस लोग जो है आपके घर के बाहर आके नारे वारे लगाएँ तो वो आपके घर को पिकेट कर रहे हैं, समझ गए ना, ब्लॉकेड कर रहे हैं, बायकॉट कर रहे हैं आपको। अ, एक और चीज इसमें लिखने वाली थी, मैं भूल गया, वो चीज थी आउटस्कर्ट्स। आउटस्कर्ट्स ये एक ऐसा वर्ड है, चाहे ये सिंगुलर हो चाहे ये प्लूरल हो, ये हमेशा आउटस्कर्ट्स ही रहता है। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स अपने पास इंग्लिश में सिंगुलर और प्लूरल दोनों के लिए वो एक जैसे ही होते हैं। जैसे एक और वर्ड है, मैं आपके सारे सारे के सारे ऐसे वर्ड्स आपके साथ शेयर करता हूं अभी। इन वर्ड्स को कभी भी आपको चेंज नहीं करना है सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म में। जैसे आउटस्कर्ट्स है, सीरीज है, ठीक है ना, सीरीज भी एक टेस्ट सीरीज हो, दस टेस्ट सीरीज हो, एक मैच की सीरीज हो, दस मैच की सीरीज हो, सीरीज सीरीज होती है, चाहे कितनी भी सीरीज हो, है ना। अच्छा, और एक ऐसा वर्ड है हमारे पास, वेयर अबाउट्स। वेयर अबाउट्स पीछे एस आता है। अगर एक आदमी के वेयर अबाउट्स हो, वेयर अबाउट्स मतलब होता है पता, है ना, अता पता। अगर एक आदमी का अता पता लगाना है तब भी उसके वेयर अबाउट्स होंगे, अगर पंद्रह आदमियों के अता पते लगाने हैं तब भी वेयर अबाउट्स होंगे। ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं, जैसे कि अ, एक वर्ड था बहुत अच्छा, एपरेटस। एपरेटस, इसके पीछे एस आता है। एपरेटस का मतलब होता है मशीनें, है ना, एपरेटस का मतलब होता है सिस्टम, ऐसा समझो। तो एक सिस्टम होगा तब भी एपरेटस, और पंद्रह सौ सिस्टम होंगे तब भी एपरेटस, पीछे एस आएगा, एक हो चाहे पंद्रह सौ, मतलब इनका फॉर्म आपको चेंज नहीं करना। याद किया करो, ये सब की चीजें सारी साथ साथ के साथ याद करते हो ना तो आपको हमेशा याद रहती हैं, इसीलिए मैं आपका ध्यान खींचता हूं बार बार। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा they will they will hand over memorandums to district magistrates wherever they are. कह रहे वो हैंड ओवर करेंगे। हैंड ओवर करने का मतलब होता है थमा देना, हाथ में दे देना। वो जाकर के थमा देंगे मेमोरेंडम को, ज्ञापनों को, और किन को? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को, जहां पर भी वो हैं। तो जहां पे जो फार्मर बैठा है वो अपने आसपास के कलेक्टर के पास जाएगा और उनको मेमोरेंडम दे देगा। मेमोरेंडम का मतलब, ज्ञापन का मतलब होता है आप अपनी मांगों को कागज पे लिख करके देते हो और बताते हो अगर पूरी नहीं हुई तो मैं ये कर जाऊंगा, है ना, उसको कहते हैं मेमोरेंडम। आसान भाषा में समझो। अब आगे बढ़ते हैं। अब ये करेंगे क्यों ऐसा? टू रजिस्टर देयर, इसको अपने को आगे लेना पड़ेगा ना, हम्म कह रहे to register their protest against the farm laws. ये करेंगे ताकि वो रजिस्टर कर पाए अपने प्रोटेस्ट को फार्म लॉस के सामने। तो लिखित के अंदर अपनी नाराजगी को बताना ही कहलाता है ज्ञापन देना या मेमोरेंडम देना। कह रहा है and on December fourteen they will launch an agitation against private procurement by announcing a boycott of goods produced by some corporate houses, which will include Reliance Jio, Adani and other Ambani products. कह रहा और दिसंबर 14 को वो लोग लॉन्च करेंगे एक एजिटेशन को, एक धरने को, और किसके खिलाफ? प्राइवेट प्रोक्योरमेंट के खिलाफ, प्राइवेट कंपनियों की खरीद के खिलाफ, है ना। अभी प्राइवेट कंपनियाँ खरीद करने वाली हैं, अ, किसानों की खेती का, तो उस खरीद के खिलाफ एजिटेशन करेंगे। अब ये करेंगे कैसे? अनाउंस करके एक बॉयकॉट को, जो होगा गुड्स का, और उन गुड्स का जो प्रोड्यूस्ड बाय होंगे कुछ कॉर्पोरेट्स के हाउसेस के द्वारा, जिसमें शामिल होगा जियो, अडानी और अदर अंबानी प्रोडक्ट्स। तो कह रहा है इन तीनों के प्रोडक्ट्स को ही वो जाकर के एजिटेशन करके बताएँगे कि हम आपके खिलाफ हैं क्योंकि आप हमारी फसल को खरीदने वाले हो, आने वाले टाइम में हमारा शोषण करोगे। आई थिंक समझ गए होंगे सेंटेंस को। आगे बढ़ेंगे, लास्ट सेंटेंस है अपना, लास्ट नहीं है, एक, एक और पैराग्राफ है इसके बाद, है ना। कह रहा है several hundred trucks and tractors are reported to be trundling in Delhi from Amritsar, carrying more farmers from Punjab as political leaders like nationalist. अब आगे बढ़ेंगे, इतना ही पढ़ते हैं पहले, है ना, पंजाब तक। कह रहे बहुत सारे, कई सैकड़ों ट्रक्स जो है ना और ट्रैक्टर जो हैं वो रिपोर्टेड हैं, उनको रिपोर्ट किया जा रहा है, है ना। उनकी हमें न्यूज मिल रही है कि वो रिड-, वो जो है ट्रंडलिंग कर रहे हैं। ट्रंडलिंग का मतलब होता है हैवीली मूव करना। बड़ी सी कोई मशीन धीमे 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 आगे बढ़ती है ना, बहुत भारी मशीन होती है या कोई बहुत भारी व्हीकल होता है, तो उसे कहते हैं हमने ट्रंडल करना। ये फास्ट नहीं आ रहे हैं, धीमे धीमे आ रहे हैं अमृतसर से दिल्ली की तरफ। तो कह रहा है कई हंड्रेड ट्रक्स आ रहे हैं अमृतसर से दिल्ली की तरफ, इनटू दिल्ली फ्रॉम अमृतसर, और कैरी करते हुए और किसानों को जो आएँगे पंजाब से। तो जो बचे कुछ घरों में रह गए थे वो भी अब दिल्ली की तरफ कूच कर रहे हैं, अगर सरकार उनकी मांगों को नहीं मांग रही है। अच्छा, ये हुआ क्या? कह रहे as political leaders like nationalist, अब आगे देखना पड़ेगा अगले पैराग्राफ में। हम्म, कह रहे as political leaders like nationalist Congress party या NCP leader Sharad Pawar counselled the government to not test the tolerance of cultivators as the protest at Delhi borders might spread elsewhere. लंबा सेंटेंस है। कह रहे ये हो इसलिए रहा है क्योंकि जो कांग्रेस पार्टी के, एनसीपी के, कांग्रेस, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है, उसके लीडर शरद पवार ने काउंसिल भी किया है, उसने सरकार को सलाह भी दी है, काउंसिल किया गवर्नमेंट को कि वो टेस्ट ना करे, वो इम्तिहान ना ले सहनशीलता का, टॉलरेंस का कल्टीवेटर्स की। कल्टीवेटर्स कौन है? जो कल्टीवेट करते हैं, कल्टीवेट करना मतलब फसल काटना, तो कल्टीवेटर हो गए फसल काटने वाले मतलब किसान। तो इसने बोला शरद पवार ने, भाई आप सरकार को बोला कि आप मान जाओ, इनकी टॉलरेंस को, इनकी जो है सहनशीलता की परीक्षा मत लो, है ना, इन कल्टीवेटर्स की। और ये हो कैसा रहा है, जैसे ही ये प्रोटेस्ट दिल्ली बॉर्डर में माइट स्प्रेड कर सकते हैं एल्सवेयर भी, अगर no timely decision was taken on the farmers demand. तो कह रहे हैं ये जो प्रोटेस्ट हैं सब जगह फैल सकते हैं दिल्ली के आसपास भी, अगर कोई भी सही वक्त पे डिसीजन नहीं लिया गया फार्मर्स के डिमांड पे। तो देखो कई सारे काम हो रहे हैं, इधर से तो फार्मर्स चल रहे हैं अमृतसर से दिल्ली की तरफ। अब ये काम कैसे हो रहा है, जब ये शरद पवार गवर्नमेंट को समझा रहा था कि आप मान जाओ, इनकी परीक्षा मत लो। अच्छा क्यों मान जाओ, ये एज लगा के बता दिया, क्योंकि ये प्रोटेस्ट है ना, इससे दिल्ली में पूरे में कोविड फैल जाएगा और आसपास भी फैल जाएगा अगर कोई डिसीजन आपने आज की आज नहीं लिया। तो यहाँ से फार्मर चले हुए हैं, यहाँ से पवार समझा रहा है, यहाँ से कोविड फैल रहा है, तीनों चीज़ों को इसने एज एज लगा के जोड़ दिया। सेंटेंस आप समझ गए होंगे, लंबा सेंटेंस है। अब इसमें दो चीज़ें देखने वाली हैं। पहले तो एक वर्ड है बहुत अच्छा और एक कंडीशनल इसमें यूज हुआ है। मैं आप सभी को चैलेंज करूंगा, आप मुझे बताएं which conditional has been used in this sentence. सबको कोशिश करनी है कौन सा कंडीशनल यूज हुआ है, आप आइडेंटिफाई करेंगे, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, पहले इस वर्ड को देख लो। देखो काउंसिल, ऐसे दो वर्ड्स हैं इंग्लिश में, पहला है C O U N S E L, दूसरा है C O U N C I L. ये नाउन है, ये ऊपर वाली वर्ब है, नीचे वाला नाउन है। ये काउंसिल का मतलब होता है सभा, हिंदी बोलते हैं सभा, मीटिंग बोल दो, कॉन्फ्रेंस बोल दो, टीम बोल दो, है ना। और काउंसिल का मतलब होता है वर्ब फॉर्म में किसी को एडवाइस देना, किसी को सुझाव देना। तो दोनों अलग अलग वर्ड्स हैं ना, ये एक वर्ब है, एक नाउन है। तो यहाँ पे इसने सुझाव देने के लिए फर्स्ट वाली इस वर्ब की सेकंड फॉर्म को यूज किया। तो काउंसिल्ड के अगर इसके आगे डबल एल ई डी लगा दूं तो ये वर्ड ही नहीं बनता इंग्लिश में कोई काउंसिल्ड, है ना। चलो ध्यान करना, दोनों वर्ड्स एक जैसे ही हैं। अब जो कंडीशनल यहाँ पे लगा है सबको पता होना चाहिए, अगर आप इंग्लिश की प्रिपरेशन कर रहे हो बहुत दिनों से। देखो यहाँ यूज हुआ है सेकंड कंडीशन। क्या होता है ये, if you help me we would win, तुम हमारी मदद कर दो तो हम जीत जाएं। If I were a bird I would fly, अगर मैं पक्षी होऊं तो मैं उड़ने लगूं। ये कंडीशन बताता है अनरियल फ्यूचर को, ऐसी चीज जिसके होने के चांसेस बहुत कम है। मैं पक्षी नहीं बन सकता, तुम मेरी हेल्प नहीं कर सकते, है ना। मुझे लगता है कि चांसेस कम है, इसीलिए मैं इस कंडीशन को यूज करूंगा। इसकी हमेशा और हमेशा एक ही इसकी निशानी होती है, इफ के बाद में हमेशा वी टू आ रही होगी, और इधर इफ के जो दूसरा वाला क्लोज है उसमें मॉडल के बाद में प्लस में वी वन आ रहा होगा। और यहाँ देखो इफ के बाद में यहाँ भी वी टू आ रही है पास्ट में वर, और यहाँ भी आ रहा है हमेशा एक जो आपके जो है मॉडल के बाद में एक वी वन। ध्यान देने की चीज इसमें ये है, हमेशा इसमें लिंकिंग वर्ब के फॉर्म में वर आएगा, आई के साथ में वॉज आना चाहिए, लेकिन हमने लगाया वो वर। सेकंड कंडीशनल यही कहता है लिंकिंग फॉर्म में हमेशा आप वर को यूज करें, लेकिन इसमें वॉज आ सकता है अगर आप इस सेंटेंस को बदल दें पैसिव के अंदर। इफ यू हेल्प मी, अगर इसको मैं पैसिव में लिखना चाहूं तो मैं बोलूंगा if I was Helped by you, you would win, ये आगे वैसे ही चलेगा, समझ गए ना। तो इसको पैसिव में लिखोगे तब यहाँ पे वॉज आ जाएगा, क्योंकि यहाँ वॉज लिंकिंग वर्ब नहीं है, हेल्प नाम की मेन वर्ब इसके बाद में पड़ी है। अकेले आएगा तो हमेशा वर आएगा, साथ में वॉज आ सकता है सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ भी यही हुआ है, सेकंड कंडीशनल यूज हुआ है, Covid might spread, Covid might spread, modal plus में वी वन, और देखो no timely decision was taken, ये यहाँ पे सेकंड कंडीशनल पैसिव के अंदर है। चलो आगे बढ़ते हैं। कंडीशनल्स वगैरह सब मैं करवा चुका हूँ आपको ग्रामर सीरीज के अंदर, अगर आप अच्छे से देखते हैं तो आप जानते होंगे। कह रहे he maintained, he maintained that the farm bills concerned were passed in a hurried manner in parliament despite the opposition parties calling for a detailed discussion on them. कह रहे उन्होंने मेंटेन किया, शरद पवार ने इस चीज को जोर दिया, बनाए रखा कि ये जो फार्म बिल्स हैं, ये जो कृषि कानून है, इनको कंसर्न, जो कि ये अभी कंसर्न है, है ना, जिनकी हम बात कर रहे हैं। कह रहे ये जो फार्म बिल्स है ना, ये पास किए गए थे एक जल्दबाजी के तरीके में पार्लियामेंट के अंदर, और कैसे, बावजूद अपोजिशन पार्टीज की कॉल फॉर करने के, डिमांड करने के, अच्छा किसकी, एक डिटेल डिस्कशन की इनके ऊपर। तो अपोजिशन तो खूब चलाई थी कि भाई डिटेल डिस्कशन करो, लेकिन सरकार ने बोला भाई हम पास जो है इनको फटाफट करना चाहते हैं, आप चुप करके बैठ जाओ। तो हरिड मैनर में इनको पास किया गया है पार्लियामेंट के अंदर। देखने वाली चीज, कॉल फॉर मतलब डिमांड करना, आप जानते हैं फ्रेजल वर्ब है। डिस्पाइट के बाद में कभी भी ऑफ नहीं आएगा, लेकिन डिस्पाइट का एक सिनोनिम है in spite, in spite, in spite के बाद में हमेशा ऑफ आता है। तो डिस्पाइट के बाद में ऑफ नहीं लगाना, इन स्पाइट के बाद में हमेशा ऑफ लगाना है। अ, अब बढ़ेंगे अपने मेन आर्टिकल की तरफ, वो मैं आपको sentence breaking technique से करवाता हूँ, है ना, उससे आपको और मजा आने वाला है। छोटा सा एक ही सेंटेंस लूंगा, लंबा वाला, लेकिन एक ही सेंटेंस कर पाएंगे हम आज, है ना। हम्म, तो ये था जहां पे गवर्नमेंट ने बोल दिया कि हम जो है मैक्सिमम लिमिट को एयरपोर्ट की बोली की हटाने वाले नहीं है, है ना, कोई कितनी भी एयरपोर्ट की बोलियां लगवा सकता है। इस सेंटेंस को आप पढ़ लो, या एक काम करता हूँ, इस सेंटेंस को मैंने अलग ले रखा है ना, इस ऊपर वाले सेंटेंस को, इसको मैं ब्रेक करके आपको पढ़ाऊंगा पूरा का पूरा। तो हम चलते हैं पावर पॉइंट पे, जस्ट अ मिनट, आ जाओ। ये सेंटेंस है अपना, पहले सिंपल तरीके से पढ़ा देता हूँ मैं आपको, फिर इसको ब्रेक करके पढ़ाऊंगा, है ना, मजा आएगा आपको सुनने में, देखने में। कह रहे the government is unlikely to impose a cap on the number of projects a private company can bid for in the upcoming round of airport privatization, turning down the suggestion of an expert committee. कह रहे सरकार बहुत ही अनलाइकली है, सरकार बिल्कुल भी संभावित नहीं है कि इम्पोज करेगी, जबरदस्ती लगाएगी एक मैक्सिमम लिमिट को, और किस पे, उस आंकड़े पे जो है प्रोजेक्ट्स का जिनको एक प्राइवेट कंपनी बोली लगा सकती है, बिड फॉर कर सकती है। तो सरकार उस आंकड़े पे, नंबर पे बहुत ही अनलाइकली है कि वो लगाएगी कोई भी कैप, है ना, कोई भी मैक्सिमम लिमिट।
कह रहा है और कब? अब अपकमिंग राउंड में आने वाले चरण में एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन के। तो अब अब आगे जो प्राइवेटाइजेशन की जो बोलियाँ लगेंगी उसके अंदर कोई कितने भी एयरपोर्ट की बोली लगा सकता है। अब जब ये सरकार अनलाइकली है ना, ये सरकार जब ये काम कर रही है अनलाइकली होने का, उसी वक्त ये क्या कर रही है, टर्न डाउन कर रही है, खारिज कर रही है। टर्न डाउन करना मतलब मना बोल देना। ये खारिज कर रही है, टर्न डाउन कर रही है उस सजेशन को जो है एक एक्सपर्ट कमेटी का। तो एक्सपर्ट कमेटी ने तो बोला था कि दो से ज़्यादा एयरपोर्ट किसी अंबानी या किसी अडानी के पास नहीं होने चाहिए, किसी टाटा या बिरला के पास नहीं होने चाहिए। सरकार ने क्या बोला, नहीं नहीं, इनको तो जितनी मर्जी बोलियां लगाने दो, पैसा देंगे हम इनको सारे के सारे एयरपोर्ट्स भी देने को तैयार हैं, एक ही आदमी को अगर वो बोली लगा के जीत सके। समझ गए? इसमें देखने वाले वर्ड्स कौन से हैं? टर्न डाउन, इसका मतलब होता है रूल आउट। रूल आउट और टर्न डाउन दोनों फ्रेजल वर्ब्स हैं, दोनों का मतलब है खारिज करना। और इसमें देखने वाला कुछ है नहीं। अब आ जाओ इसको sentence breaking technique से पढ़ाता हूं, आपको मालूम चलेगा कौन सब्जेक्ट कौन वर्ब है ना। देखना ध्यान से। सारे नाउन्स ग्रीन है, सारी वर्ब्स रेड है, सारी एडवर्ब्स पिंक है, ब्लू के अंदर एडजेक्टिव्स, डार्क ब्लैक के अंदर क्या जो है आपकी प्रेपोजिशन, येलो में अगर कोई होगा तो फ्रेजल जो आपकी कंजंक्शन होगी, यहाँ पे कोई कंजंक्शन दिख नहीं रही है अपने को। अब देखो सबसे पहला काम क्या करना है, आपको नाउन्स मैंने ग्रीन कर दिए हैं, आपको चेक करना है ये सब के सब नाउन्स नाउन्स वास्तव में हैं या नहीं। उसके लिए क्या करना है, आपको मेरा नाम का इनके आगे लगाना है। आप जैसे ही मेरा लिखोगे किसी नाउन के आगे 99% केसेस में वो नाउन सही बैठेगा। जैसे मेरा गवर्नमेंट मतलब मेरी सरकार, मेरा कैप मतलब मेरी मैक्सिमम लिमिट या मेरी टोपी, मेरा नंबर मतलब मेरा आंकड़ा, मेरी कंपनी, मेरा प्रोजेक्ट, मेरा एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन। एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन एक स्कीम का नाम है जिसमें हम एयरपोर्ट का प्राइवेटाइज करते हैं, है ना, एयरपोर्ट्स को प्राइवेटाइज करते हैं। आप यहाँ पे ऐसा भी लिख सकते हो मेरा एयरपोर्ट और मेरा प्राइवेटाइजेशन, समझ गए ना, दोनों ही सेट बैठेंगे। मेरा सजेशन, देखो ये भी सेट बैठ रहा है, मेरी कमेटी ये भी सेट बैठ रहा है। 99% केसेस में नाउन वो होते हैं जिनके आगे मेरा या तेरा लगने पे वो सेट बैठे। अब आप यहाँ पे लगाओ मेरा अपकमिंग, अपकमिंग एक एडजेक्टिव है, कैसे पता लगा मेरा अपकमिंग क्या, मेरा अपकमिंग रिजल्ट, मेरा अपकमिंग हॉलीडे है ना, मेरा अपकमिंग, इसके बाद में कुछ लगाना पड़ेगा, अपकमिंग मतलब अभी आने वाला। तो अगर मेरा अपकमिंग लिखोगे तो बनेगा नहीं कुछ भी, समझ गए ना। तो इस तरह से मेरा एक्सपर्ट, तुम्हारा एक्सपर्ट क्या, तुम्हारा एक्सपर्ट दोस्त, तुम्हारा एक्सपर्ट करियर क्या, तो इसके आगे आपको एक नाउन लगाना पड़ेगा। तो जहां पे मेरा के बाद में सेट बैठ जाए 99% केसेस में वो नाउन ही होगा। तो नाउन इसलिए आपके सामने सबके सब ग्रीन है। आप ढूंढेंगे हर सेंटेंस के सब्जेक्ट को, फिर ढूंढेंगे उसकी वर्ब को, जो कि सबसे जरूरी काम है। अगर दो सब्जेक्ट मिल जाए तो दो वर्ब होंगी, अगर एक हज़ार सब्जेक्ट मिल जाए तो एक हज़ार वर्ब्स होंगी। Subject is equal to verbs, ठीक है ना। बस इतना ही काम अपने को करना है, ये सारा सेट बैठ जाएगा। अभी देखो ध्यान से, द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एक नाउन है, इससे पहले कोई प्रेपोजिशन नहीं आ रही, कोई वर्ब नहीं आ रही, ये गवर्नमेंट आपका सब्जेक्ट है, ठीक है ना। नाउन को सब्जेक्ट कौन बन सकता है? नाउन है, प्रोनाउन है या जीरेंट, कुछ केस में इन्फिनेटिव। अपने नाउन प्रोनाउन जीरेंट पे कंसंट्रेट करते हैं। तो नाउन बन गया आपका सब्जेक्ट, क्योंकि अकेला नाउन है, इससे पहले ना वर्ब है ना कोई प्रेपोजिशन है। चलो अब आपको नाउन मिल गया, अब ढूंढनी है आपको इसकी वर्ब। वर्ब पड़ी इसके बाद में इज, इज के बाद में कुछ भी दूसरी वर्ब नहीं रखी हुई, एक एडजेक्टिव रखा हुआ है अनलाइकली। मैं क्या समझूँगा, ये बन गई एक लिंक वर्ब। बी फैमिली की वर्ब्स जब भी मेन वर्ब बन के आ जाए, those are called link verbs, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट, ये उसकी वर्ब। वर्ब के बाद में एक एडजेक्टिव पड़ा है, ये कहलाएगा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। आप जानते हैं लिंक वर्ब के बाद में, लिंक वर्ब के बाद में नाउन या एडजेक्टिव जो आए वो उसी सब्जेक्ट को डिफाइन करते हैं। सरकार अनलाइकली है, सरकार बिल्कुल भी संभावित नहीं है, subject complement as an adjective. ये थोड़ा सा ग्रामर सीरीज को आपको फॉलो करना पड़ेगा और अच्छे से आप समझोगे कैसे लिंक वर्ब बनी और कैसे ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना। अब आगे बढ़ो, टू इम्पोज। इम्पोज भी एक वर्ब है, किसी पे कोई चीज को लगाना, पर ये हमारी मेन वर्ब नहीं बन सकती। क्यों? एक तो मेन वर्ब ऑलरेडी आ चुकी, अगर इम्पोज को गवर्नमेंट की वर्ब बनाओगे, अगर इम्पोज को गवर्नमेंट की वर्ब बनाओगे तो इसको किसकी वर्ब बनाओगे, तो मतलब इजी आपकी वर्ब है। दूसरा, इम्पोज से पहले टू लगा हुआ है, इसको बोलते हैं इन्फिनेटिव। अगर ये इन्फिनेटिव है ना तो ये कभी भी मेन वर्ब नहीं बनेगा। इसको आप नाउन बना लो, एडजेक्टिव बना लो, एडवर्ब बना लो, लेकिन मेन वर्ब नहीं बनेगा। तो दोनों ही किस्सों से मुझे, मुझे पता चला कि ये मेन वर्ब नहीं है, मेन वर्ब तो गवर्नमेंट की इज थी। अब देखो ये है क्या यहाँ पे एक्चुअल में, अनलाइकली एडजेक्टिव को मॉडिफाई कर रहा है, इसलिए यहाँ पे ये एडवर्ब कहलाएगा। एडजेक्टिव को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्बियल इन्फिनेटिव। अब देखो इन्फिनेटिव ने अपना एक नाउन ले लिया कैप, एक ऑब्जेक्ट। इन्फिनेटिव, पार्टिसिपल और जीरेंट ये कभी भी मेन वर्ब नहीं होते, लेकिन ये अपना ऑब्जेक्ट रखने की ताकत रखते हैं। तो इसने अपना ऑब्जेक्ट ले लिया कैप नाम का ये नाउन। आगे बढ़ो, ऑन प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन को ऑब्जेक्ट चाहिए जो बनेगा नाउन, प्रोनाउन और जीरेंट। यहाँ पे नंबर नाम का नाउन इसका ऑब्जेक्ट बना हुआ है। आगे बढ़ो, ऑफ प्रेपोजिशन, इसका ऑब्जेक्ट है प्रोजेक्ट्स नाम का ये वाला नाउन। प्रेपोजिशन को ऑब्जेक्ट जरूर देना है। अब थोड़ा ध्यान से देखना, प्रोजेक्ट के बाद लिखा हुआ है a private company can bid for, समझ लो, a private company can bid for. ये प्रोजेक्ट्स के लिए लगा हुआ एक एडजेक्टिव क्लोज है। इस क्लोज के अंदर हमने दैट को ओमिट किया हुआ है, एक रिलेटिव प्रोनाउन को। एक्चुअल में सेंटेंस ऐसा था, cap on the number of projects that a private company can bid for. समझ गए ना, ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन होता as an object of the sentence, प्राइवेट कंपनी आपका सब्जेक्ट बन जाता, सब्जेक्ट नंबर दो, कैन बिड इसकी वर्ब बन जाती रिलेटिव क्लोज की, और फॉर एक प्रेपोजिशन होती जिसका ऑब्जेक्ट होता ये दैट नाम का ये जो है रिलेटिव प्रोनाउन। लेकिन दैट को ओमिट कर दिया ना तो आप इसको ब्रेक करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा सर ये पूरा का पूरा है क्या। तो दैट याद रखें एज ए कंजंक्शन और एज ए रिलेटिव प्रोनाउन अक्सर ओमिट की कर दी जाती है, उसको नहीं लिखा जाता। तो यहाँ पे that a private company bid for, ऐसे ये एक पूरा रिलेटिव क्लोज बना हुआ है। बिड फॉर एक फ्रेजल वर्ब है, इसके बाद फॉर आना लाजमी है। चलो आगे बढ़ते हैं। इन प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है राउंड नाम का नाउन। अपकमिंग एक एडजेक्टिव है, जानते हैं ना अपकमिंग, मेरा अपकमिंग कुछ नहीं बनेगा, मेरा अपकमिंग के आगे कुछ लिखना पड़ेगा। अपकमिंग एक एडजेक्टिव है। ऑफ प्रेपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन। यहाँ पे एयरपोर्ट भी एक नाउन है, प्राइवेटाइजेशन भी एक नाउन है। दो नाउन एक साथ मिल जाएं और उनका कोई एग्जिस्टेंस हो तो वो कहलाते हैं कंपाउंड नाउन। तो एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन एक स्कीम का नाम है, कंपाउंड नाउन है, ऑफ प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अब देखो टर्निंग डाउन, ये टर्निंग यहाँ पे वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, ये भी आपकी मेन वर्ब नहीं बन सकती। आप देखो सब्जेक्ट तो दो ही आए हैं अभी तक, पहला सब्जेक्ट आया गवर्नमेंट, दूसरा सब्जेक्ट आया है प्राइवेट कंपनी। इसकी वर्ब आई है कैन बिड और गवर्नमेंट की वर्ब आई है इज. समझ गए ना, सब्जेक्ट वर्ब तो बराबर है, तो ये किसकी वर्ब है? ये वर्ब नहीं है, इससे पहले का कोमा देख करके आपको पता लगेगा ये प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस सेक्शन है। जब सरकार अनलाइकली है, जब सरकार अनलाइकली है तब वो टर्न डाउन कर रही है, तब वो खारिज कर रही है। डाउन मतलब एक एडवर्ब है नीचे की तरफ, टर्न डाउन मतलब किसी चीज को खारिज करना, और किसको, उस सजेशन को। टर्निंग डाउन फ्रेजल वर्ब का ऑब्जेक्ट है यहाँ पे सजेशन नाम का नाउन। सजेशन किसका है, ऑफ प्रेपोजिशन लगा के बता रहा है कमेटी का, ये इसका ऑब्जेक्ट है, एक्सपर्ट एक एडजेक्टिव है। समझ गए ना। तो ये पूरा का पूरा present participle simultaneous action phrase है। टर्निंग का ऑब्जेक्ट है सब्जेक्ट, ऑफ का ऑब्जेक्ट है कमेटी। एक बार रिपीट कर देता हूं, बड़े अच्छे से आप समझ जाओगे। अभी मैं हल्का सा भी किसी वर्ड को हिलाऊं ना, वहां से आपको एरर समझ में आएगी। इसीलिए ये वाला जो मेथड है बहुत जरूरी है अगर आप एग्जाम में टॉप करना चाहते हैं, अच्छे मार्क्स जो लेना चाहते हैं। गवर्नमेंट आपका subject number one, is verb number one, unlikely subject complement, to impose एक एडजेक्टिवल इन्फिनेटिव, इंपोज की वर्ब है कैप, ऑन प्रेपोजिशन की वर्ब है नंबर, ऑफ प्रेपोजिशन की वर्ब है प्रोजेक्ट्स, प्रोजेक्ट के बाद में दैट नाम का रिलेटिव प्रोनाउन लगा हुआ है, that a private company can bid for, ये एक रिलेटिव क्लोज हो गया पूरा। एंटीसीडेंट है इसका प्रोजेक्ट, समझ गए ना। ये फॉर प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है दैट नाम का, दैट नाम का रिलेटिव प्रोनाउन। अब ये देखो बिड फॉर इसलिए लिखा है क्योंकि एक फ्रेजल वर्ब होती है, ये इसी तरीके से यूज होती है। तो फॉर का ऑब्जेक्ट रखा है दैट, है ना, आगे रखा हुआ है बस। अ, ये सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, कैन बिड इसकी वर्ब नंबर दो होगी रिलेटिव क्लोज में। आगे लिखा है इन प्रेपोजिशन, इसका ऑब्जेक्ट है राउंड, अपकमिंग एक एडजेक्टिव है इसको मॉडिफाई कर रहा है, और प्रेपोजिशन इसका ऑब्जेक्ट है एयरपोर्ट प्राइवेटाइजेशन कंपाउंड नाउन, दो नाउन मिलकर के बना हुआ। Turning down the suggestion of an expert committee, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन वाला फ्रेज है। टर्न डाउन एक फ्रेजल वर्ब है, खारिज करना। टर्निंग इस जो है, अ, पार्टिसिपल का जो ऑब्जेक्ट है वो है सजेशन, और प्रेपोजिशन का सब्जेक्ट है कमेटी नाम का नाउन, एक्सपर्ट एक एडजेक्टिव इस कमेटी को मॉडिफाई कर रहा है। चलिए इसी के साथ आपसे विदा लूंगा, आज का सेशन पूरा हो गया है। जरूर से इसको एक शेयर देना। साथ ही साथ एक और चीज़ है, अ, हमने अपना स्पोकन इंग्लिश वाला चैनल जो है, स्पोकन इंग्लिश लैब, उस पर वीडियोस को पब्लिश करना शुरू कर दिया है, जिस पे आपको वोकेबलरी और सेंटेंस नई नई स्ट्रक्चर्स इंग्लिश में कैसे बोलनी है, है ना। कल वोकैब की एक वीडियो आई थी, संडे को फिर से कल शाम में आपको आठ बजे एक वीडियो मिलेगी इंग्लिश बोलने पे। तो इस चैनल को जरूर से फॉलो करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना। वीक में दो से तीन Videos इंग्लिश स्पोकन इंग्लिश पे आपको मिलेंगी इसी चैनल के ऊपर। मुलाकात लूंगा आ, कल की वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग आउट।